सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नमस्कार दोस्तों, welcome to swaadsafaraurzindagi। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Choco Lava Cake। ये एकदम डोमिनो स्टाइल हम इसे घर पर बनाएंगे। बहुत इजीली ये बनता है, बहुत टेस्टी लगता है, यमी लगता है। बच्चों को तो बहुत पसंद आता ही है, बड़ों को भी बहुत अच्छा लगता है। और जब हम डोमिनोज़ जाते हैं वहाँ पर हम गरम-गरम lavacake ऑर्डर करते हैं, बिल्कुल वैसा ही ये घर पे बनेगा बहुत आसानी से। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर केक का प्रीमिक्स लिया है, पिल्सबरी केक का प्रीमिक्स है और ये बहुत easily online offline grocery store में, एक बेकिंग स्टोर में कहीं भी अवेलेबल होता है। तो ये चॉकलेट फ्लेवर का मैंने लिया है। इसके साथ मैंने यहाँ पर दूध लिया है। ये एक कप दूध मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ, पर मैं एक कप पूरा यूज़ नहीं करूँगी, इसमें से आधा ही मुझे लगेगा। और इसके साथ ही रिफाइंड ऑयल है, नॉर्मल जो कुकिंग ऑयल होता है ना वो है। और यहाँ पर मैंने डेयरी मिल्क की चॉकलेट ली है, ये सबके घर में अवेलेबल होती है इसलिए मैं ये वाली ले रही हूँ। इसके अलावा अगर और, और कोई ब्रांड की आपके पास चॉकलेट हो तो आप वो भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये प्रीमिक्स इसमें डालूँगी। ये एक क्वार्टर कप है, इस कप की मेजरिंग से मैं पाँच से छः lavacake इसमें से बना लूँगी। अगर आपके पास ये ना हो तो आप एक कटोरी के नाप से भी इसे ले सकते हैं। अब इसमें दो चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, ये बड़ा चम्मच है, इसमें से आधा मैंने डाला और आधा इसमें से बचा लिया। अगर आप चाहें तो केक की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, तेल की जगह सॉरी। और अब मैं इसमें दूध डालूँगी, थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए और आराम से इसको एक ही डायरेक्शन में हम गोल गोल घुमाएंगे। ये इंस्टेंट बिल्कुल प्रीमिक्स यूज़ करने से बहुत ही फटाफट बन जाता है, लेकिन अगर आप मैदे से बनाना चाहते हैं तो मैं वो वाला वीडियो भी बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ। तो इसको मैं जल्दी से इस तरीके से मिक्स कर दूँगी और ये थिक इसका बैटर बन गया। इसकी पहचान ये है कि जब हम इसको इस तरीके से उठाएंगे तो ये इजीली गिरना चाहिए। अगर आपके पास कोई मेजरिंग कप नहीं है तो आप कटोरी से या चम्मच से थोड़ा-थोड़ा करके इसमें दूध डालिए। ये कप भर के दूध मैंने लिया था पर बहुत थोड़ा सा इसमें लगा, पूरा नहीं लगा। और इसको आप थोड़ा-थोड़ा करके डालिए दूध को, और इस कंसिस्टेंसी में आपका जब बैटर आ जाए तो बस ये रेडी है। तो अगर आप मेजरिंग कप नहीं है तो भी कोई टेंशन नहीं है, आराम से ये बन जाता है। तो बस अब ये रेडी है। अब यहाँ पर मेरे पास ये केक का मोल्ड है, ये माइक्रोवेव वाला मोल्ड है। इसके साथ ही मेरे पास ये सिलिकॉन वाले मोल्ड भी है। आपके पास इन दोनों में से जो भी हो आप उसमें बना सकते हैं। और अगर ये दोनों आपके पास नहीं है तो इस तरीके की जो सिल्वर फॉइल आती है, इससे आप कप का शेप दे के किसी कटोरी में इसको रैप करके उसमें भी इस केक को बना सकते हैं। जब हम घर पे बना रहे हैं तो हमें कोई टेंशन ही नहीं है, जो हमारे पास चीज़ें अवेलेबल होगी हम उसमें बनाएंगे।
मैं इस बड़े वाले स्टैंड में ये सिलिकॉन मोल्ड रखूँगी और इसमें बनाऊँगी, क्योंकि इसमें गोल गोल शेप आ जाता है और जो चोको लावा होती है, अंदर से चॉकलेट निकलती है तो वो ऐसा खाने में भी थोड़ा इजी हो जाता है। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है, आप डायरेक्टली नीचे वाला जैसा मोल्ड है वैसा हो तो उसमें भी बना सकते हैं। और अगर आपके पास चीनी मिट्टी के कप है ना, जिसमें हम चाय पीते हैं, उसमें भी ये बन जाता है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। बहुत ही ईजी रेसिपी है। इन सारे सिलिकॉन मोल्ड में मैं थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ। ऐसा करने से जो हमारा केक है वो इसमें बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा लगाना है, कुछ भी चीज़ बहुत ज़्यादा नहीं लगेगी। ज़रा से में ये बन के तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, इनको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया, अच्छे से तेल लगा दिया और इनको सेट कर दिया। मैं छः बना रही हूँ, ये छः का स्टैंड है इसलिए। अब इस जो ये प्रीमिक्स मैंने बना के रखा था मिक्सचर, वो मैं एक एक चम्मच इसमें डालूँगी। पूरा एकदम से ऊपर तक फिल नहीं करेंगे, क्योंकि जो हमारा केक है वो फूलेगा तो उसको फूलने के लिए स्पेस चाहिए। एक एक चम्मच मैं इस सब में डाल रही हूँ अच्छी तरीके से, और ये इतना ही गाढ़ा होना चाहिए जितना मेरा दिख रहा है। बहुत पतला मत करिए, नहीं तो वो फूलेगा तो पूरा लिक्विड पोर्शन उसका बाहर आ जाएगा। तो ज़रा ध्यान से बनाइए, बहुत ज़्यादा चीज़ें तो इसमें डालनी नहीं है। ये प्रीमिक्स बहुत अच्छा होता है, ना इसमें शक्कर डालनी होती है ना सोडा डालना होता है। बस इसको लाओ, घोलो और बना लो। ये और भी फ्लेवर्स में आता है, तो मैं इस बार चॉकलेट फ्लेवर का यूज़ कर रही हूँ। अब यहाँ पर जो मेरी डेयरी मिल्क की चॉकलेट है, इसको मैं फाड़ लूँगी, इसमें से चॉकलेट निकाल लूँगी और इस चॉकलेट को हम बीच में भरेंगे। बहुत से लोग चॉकलेट को मेल्ट करके डालते हैं, पर मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ, मेरी ऐसे ही मेल्ट हो जाएगी। और बहुत अच्छे से मैं इसको दो दो तीन तीन पीसेस में डाल दूँगी। अच्छे से चॉकलेट भरी रहेगी तभी तो खाने में मज़ा आएगा। और अगर आपके पास अमूल की डार्क चॉकलेट है तो उसको बिल्कुल मत डालिए, क्योंकि वो अनफ्लेवर्ड होती है, बहुत कड़वी होती है। तो उसको ज़रा ध्यान से, अनफ्लेवर्ड वाली तो बिल्कुल मत लीजिए, वो तो किसी काम की नहीं है। अगर अमूल की दूसरी चॉकलेट ले रहे हैं तो मीठी वाली लीजिए, वो कड़वी वाली मत लीजिए, उसमें बिल्कुल भी टेस्ट नहीं होता है। कलर बहुत अच्छा आएगा, लेकिन कड़वा कड़वा लावा निकलेगा जिसे कोई नहीं खाएगा। तो ये वाली चॉकलेट को मैं अच्छी तरीके से डाल रही हूँ। डेयरी मिल्क में इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मैं हमेशा इसी से बनाती हूँ, इसी से ट्राई कीजिए। और ये सभी के घर में लगभग होती है, जिनके घर में बच्चे हैं उनके यहाँ तो होती ही होती है। अब ये चॉकलेट डाल दी है, इसके बाद एक एक चम्मच जो ये बैटर है वो मैं ऊपर से डाल दूँगी और जितनी भी चॉकलेट है उसको कोट कर दूँगी। चॉकलेट दिखनी नहीं चाहिए।
जब ये फूलेगा तो जो हमारी चॉकलेट की लिक्विड चॉकलेट रहेगी वो अंदर ही सील हो जाएगी। जब हम उसको काटेंगे तब वो बाहर निकलेगी। तो इसको अच्छी तरीके से कवर कर दीजिए और जितना मैंने बनाया है बैटर, उसमें मेरे ये छः केक बिल्कुल आराम से बन गए। इतने के लिए ही मैंने बनाया था। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो फिर बैटर थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए। अगर आपके घर में पार्टी है, बच्चों का बर्थडे है, तब ऐसे छोटे छोटे से केक बनाइए, बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं। और अगर ऐसे भी आप बनाएंगे घर पर, कुछ मीठा खाने का मन हो तो गरम गरम इन lava cake को खाइए, ये बहुत अच्छे लगते हैं। अब थोड़ा सा इसको डैप कर दूंगी जिससे इन सब में एयर आ जाएगी। ये करना बहुत ज़रूरी है, अच्छे से सेट हो जाते हैं। तो ये हो गए हैं। अब मैं यहाँ पर अपने माइक्रोवेव में इसको रख दूँगी। इसे मैंने पहले प्री हीट पे लगा दिया था। अब मैं इसको यहाँ पर सेट कर दूँगी और कैफेटेरिया मोड पे इसे 10 मिनट के लिए रख दूँगी। 10 मिनट में ये केक बन के एकदम तैयार हो जाएंगे। और अगर आप कढ़ाई में बना रहे हैं तो नीचे नमक डालिए और 10 मिनट के लिए कढ़ाई में रख दीजिए। ये देखिए हमारे केक एकदम फूल के बढ़िया से रेडी हो गए हैं। बस अब हम इसको निकाल लेंगे। ज़्यादा देर इसको ठंडा नहीं करेंगे क्योंकि ये गरम-गरम ही खाते हैं। और एकदम बढ़िया से फूल गए हैं। मैंने बहुत ज़्यादा ओवरफिल नहीं किया, इतने बड़े मुझे चाहिए थे। अगर मैं और ज़्यादा भरती तो ये और बड़े-बड़े बनते, पर मैंने थोड़ा सा छोटा ही बनाया है। अब मैं इसको अनमोल्ड कर देती हूँ। सिलिकॉन मोल्ड में ये बिल्कुल नहीं चिपकते और हमने वैसे भी पहले ग्रीस किया था, तेल लगाया था। देखिए एकदम परफेक्ट हमारा जो केक है वो बन गया है, बिल्कुल कहीं से नहीं चिपका। इतना टेस्टी और इतना सुंदर लग रहा है। मैं इसे आपको काट के भी बताऊंगी, पहले आप इसे ऊपर से देख लीजिए कितना टेस्टी ये बना हुआ है। अब हम इसको कट करेंगे तो इसमें से बीच से लिक्विड चॉकलेट निकलेगी। ये देखिए हमारी चॉकलेट एकदम मेल्ट हो गई है, अच्छी तरीके से काटा, इतनी सारी चॉकलेट इसमें से बाहर आ गई। इसे ज़रूर try कीजिए, ये सबको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही कम कॉस्ट में ये घर पे बन जाता है। Domino's में तो ये इतना महंगा मिलता है, घर पर ये बहुत आराम से बन जाएगा, बहुत ही कम सामान में। तो इसे ज़रूर try कीजिए और ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।